एक ऐसे अंडररेटेड चैप्टर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2023 April शिफ्ट का PYQ method से, जो कि बहुत अंडररेटेड है, बहुत आसानी से बहुत मार्क्स दे देता है। सोलह नम सोलह क्वेश्चंस आए थे बच्चा इससे, मजाक की बात नहीं है। और इतने सरल सरल प्यारे प्यारे रसीले कॉन्सेप्ट्स में ये खेलता है कि अगर तुम्हारे पास विजुअलाइजेशन है तो सॉल्व हो जाएगा, फॉर्मूला हजार रट लो, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो हम PYQ method से करेंगे और देखना सिर्फ 2023 के April शिफ्ट के ही पेपर करके तुम्हारे 100% कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इस चैप्टर के लिए मैं कहता हूं कि सिर्फ 2023 के जनवरी शिफ्ट भी तुम एक्स्ट्रा कर लोगे, तुम्हारा work power energy कंप्लीट हो जाए, क्योंकि ये चार फार्मूले में ही खेलता है। सिर्फ चार फार्मूले की मदद से तुम कोई भी सवाल लेके आओ मैं सॉल्व कर दूंगा। चार पहला वर्क और फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, अगर कांस्टेंट फोर्स है तो वेरिएबल फोर्स है तो इंटीग्रेशन एफ डी एक्स, ठीक है, ये पहला फार्मूला हो गया। दूसरा फार्मूला होता है पावर बराबर वर्क अपॉन टाइम या फिर फोर्स इंटू वेलोसिटी, ये पावर के फार्मूला। तीसरा फार्मूला होता है वर्क एनर्जी थ्योरम, जिसके दो चीजें हमें मेनली यूज करनी होती है, एक होता है एनर्जी कंजर्वेशन और दूसरा होता है work is equal to change in kinetic energy. इन चार चीजों के अलावा मुझे कोई जरूरत ही नहीं है किसी भी प्रॉब्लम को वर्क एनर्जी के सॉल्व करने के लिए। और सबसे ज्यादा सवाल दिए थे इसने रे ऑप्टिक्स के बाद 2023 के April शिफ्ट में। तो चलो एक एक करके सॉल्व करते हैं, मजा आएगा। A small particle of mass m, पढ़ना इस सवाल को। एक छोटा पार्टिकल है जिसका मास है m, moves in such a way that its potential energy u बराबर half m omega square r। Okay, तो पहला इंफॉर्मेशन इन्होंने दिया है u बराबर half m omega square r square, where omega is constant and r is the distance of the particle from the origin. Okay भैया, assuming Bohr's quantization of momentum, okay, and circular orbit, the radius of nth orbit will be proportional to, okay, तो r किसके प्रोपोर्शनल होगा, अंडर रूट n के होगा, n के होगा, n स्क्वायर के होगा या वन अपॉन एन के होगा, ये आपको पता लगाना है। तो भैया इसको क्या करें, सबसे पहले बच्चा बोर्स क्वांटाइजेशन ऑफ मोमेंटम का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। देखो JEE Mains भी अब सवाल मिक्स करने लगा है। Bohr's quantization of momentum modern physics का है, जिसमें बोर्स एटॉमिक मॉडल हम पढ़ते हैं, तो उसमें ये कॉन्सेप्ट दिया जाता है। सेकंड जो बोर का पॉस्टुलेट था वो है बोर्स क्वांटाइजेशन ऑफ मोमेंटम, तो वो यहाँ पे हम सीख लेंगे कॉन्सेप्ट के रूप में। तो चलो पहली चीज जो हम सीख रहे हैं वो है क्या, Bohr's quantization of momentum. Bohr ने कहा था कि मोमेंटम जो है, जिसे हम एम वी आर कहते हैं, वो जो है N H upon two pi के इंटीग्रल मल्टीपल होता है, ठीक है। तो ये आप लिखो, एम वी आर जो है वो integral multiple of N H upon two pi है, ठीक है। तो पहला कॉन्सेप्ट हमने ये देख लिया, तो यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल करेंगे। N H upon two pi किसके बराबर है, M V R, got it. अब और कुछ इसने कहा है? नहीं। एक और कॉन्सेप्ट जो मॉडर्न फिजिक्स से ही उठाया जाता है वो क्या है कि जो पोटेंस ये काइनेटिक एनर्जी होती है बच्चा, वो पोटेंशियल एनर्जी के हाफ होती है। ये भी कॉन्सेप्ट कहाँ से उठाया गया है? मॉडर्न फिजिक्स से। तो हमने क्या कर लिया कि दूसरा पॉइंट ये सीख लिया कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो पोटेंशियल एनर्जी के हाफ है। तो इसने पोटेंशियल एनर्जी इतनी दी रखी है तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? हाफ गुना one by two M omega square R square. कोई दिक्कत नहीं ना? चलो बढ़िया। अब यहाँ से हमारी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू क्या आ गई बालक? One by four M omega square R square. और यहाँ से हम वेलोसिटी की वैल्यू निकाल सकते हैं। वो कैसे निकाल सकते हैं? तो वेलोसिटी बराबर हो जाएगा N H upon two pi M R, इधर से एम आर इधर नीचे ले गए बस। और इस वेलोसिटी के माध्यम से हम लीनियर काइनेटिक एनर्जी लिख सकते हैं, और वो लीनियर काइनेटिक एनर्जी जो आ जाएगी उसको हम इसके बराबर इक्वेट कर देंगे और वहाँ से आर किसके प्रोपोर्शनल है वो हमारा आ जाएगा। तो इससे हम लीनियर काइनेटिक एनर्जी लिखने की कोशिश करते हैं। हाफ एम वी स्क्वायर होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, तो वी की जगह पे ये वाली वैल्यू पुट करते हैं पूरा। तो वी की जगह पे ये वैल्यू पुट करेंगे तो N square H square, two का स्क्वायर चार, पाई का square pi square, M square और आर स्क्वायर. बढ़िया, तो ये एम से एम का स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और ये बचेगा क्या? One by two N square H square upon four pi M R square. और ये किसके बराबर? ये जो काइनेटिक एनर्जी हमने किस कॉन्सेप्ट से निकाला कि पोटेंशियल एनर्जी के हाफ होती है, तो उससे हम इक्वेट कर देते हैं इसको, one by four M omega square R square. बस अब आपको सॉल्व करना है, क्या क्या कटेगा भैया। इधर से हमें किसको आर के प्रोपोर्शनल लाना है ना, आर और एन, तो आर तो इधर है, ठीक है। पहले हम इस चार दो से चार काट देते हैं, ठीक है। अब बाकी सबको इधर उधर कर देते हैं, तो आर स्क्वायर बराबर क्या आ गया, N square H square upon, और ये नीचे भी आर स्क्वायर है बालक, ये देखो, तो ये इधर जाएगा तो आर का पावर फोर कर देगा ये। चलिए तो आर का पावर फोर इसको करते हैं, बड़े सरलता से सीखना है हमें। आर का power four, N square H square upon four pi M, और इधर से आ गया एम और ओमेगा स्क्वायर, तो एम स्क्वायर हो गया और ये ओमेगा स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो चार constant, pi constant, M constant, omega constant और एच कांस्टेंट, ये सारे कांस्टेंट हैं, यानी कि आर का पावर फोर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ गया एन स्क्वायर के। लेकिन यहाँ पे पूछा है radius of nth orbit is proportional to, तो आर का पावर फोर किसके प्रोपोर्शनल है इसने नहीं पूछा, आर किसके प्रोपोर्शनल है ये पूछा है। तो हम दोनों तरफ पावर में वन बाई फोर से डिवाइड दे देंगे, कर सकते हैं ना ऐसा, स्क्वायर किया और वन बाई फोर से दोनों तरफ डिवाइड दिया, तो चार से चार कैंसिल और ये दो बार में कैंसिल, तो आर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ गया एन के वन बाई टू पावर के, यानी आर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ गया अंडर रूट एन के। है कोई ऑप्शन भैया? First is the correct option. ये आप करके आते तो आपको चार नंबर मिल जाते। और इस सवाल से तुमने सिर्फ दो कॉन्सेप्ट सीखे, कौन सा, कि एक M V R equal to N H upon two pi और एक काइनेटिक एनर्जी बराबर पोटेंशियल एनर्जी का हाफ। किसमें? सर्कुलर ऑर्बिट वाले में। जब हम बोर एटॉमिक मॉडल पढ़ेंगे इस PYQ method से तो वहाँ पे ये दिखाऊंगा मैं कि कैसे होता है। यहाँ पे फैक्ट के तौर पे क्या इसमें work power energy का कोई भी कॉन्सेप्ट यूज हुआ? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे सिर्फ यूज हुआ तो बोर एटॉमिक मॉडल वाले दो कॉन्सेप्ट्स। यहाँ पे तुम work power energy का चीज़ कोई किसी बच्चे को नहीं आता, बड़ा सरल सा, तो वो हाफ एम वी स्क्वायर भी सीख सकता है। हाफ एम वी स्क्वायर क्या होता है? Kinetic energy. बढ़िया, नोट किया जाए, कर लो नोट इसे। ये सवाल क्या है, a body is dropped on a ground for height one H one, ठीक है, after hitting the ground it rebounds to a height H two. If the ratio of velocities of the body just before and after the hitting the ground is चार, okay, the percentage loss in kinetic energy. क्या सवाल दे रहा है भैया, एकदम चूजा सा सवाल है, चुस्सू सवाल है ये। क्या कहता है सवाल समझते हैं। तुमने ट्राई कर लिया वीडियो रोक के? अरे मेरा लल्ला ट्राई कर ले। एक बॉल जो था वो यहाँ से गिरा, पता है ना, साढ़े सॉरी साढ़े तेरह लाख फॉर्म मैंने प्रिडिक्ट किया था भरने वाले आर्टिकल देख करके, साढ़े तेरह लाख कल रात तक ही हो गए, मुझे लगता है चौदह लाख फॉर्म चले जाएंगे। और नब्बे परसेंटाइल अगर जनरल अनरिजर्व का कट ऑफ माने तो लगभग साढ़े बारह लाख ऐसे बच्चे रहेंगे जो JEE Mains के लिए भी क्वालिफाई नहीं करेंगे, सॉरी जे एडवांस के लिए भी क्वालिफाई नहीं करेंगे। तो कंपटीशन बहुत नेक टू नेक है, गलती अफोर्ड नहीं कर सकते। एच वन हाइट से आया और यहाँ टप्पा खाया और इसने टप्पा खा करके फिर एच टू हाइट तक जाना संभव किया, ठीक है भैया। ये we one velocity से आया होगा, ऑब्वियसली नीचे टकराया होगा तो कुछ काइनेटिक एनर्जी इसके जमीन ने एब्जॉर्व कर ली होगी, और ये we to velocity से रिबाउंड हुआ होगा, ऑब्वियसली we to velocity कम होगी we one से, ठीक है। H one H two this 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 loss in kinetic energy पूछा है। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितना है? हाफ एम वी वन का स्क्वायर, ठीक है, और फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितना है? हाफ एम वी टू का स्क्वायर। और ये हो गया क्या, ये लॉस इन काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि जी इतना था और इतना है तो कितना लॉस कर गया वो है। अब इसका परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज के लिए हाफ एम वी वन के स्क्वायर से भाग देंगे और गुना सौ कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा परसेंटेज। गॉट इट बच्चा? और ये कितना दिया हुआ है, एक्स बटा चार, तो बराबर एक्स बटा चार। ये परसेंटेज समझ आया कैसे हुआ, कि मान लो कि कितना परसेंट लॉस हुआ, तो सौ रुपया था उसमें से अस्सी रुपया मेरा खत्म हो गया, तो कितना परसेंट का लॉस हुआ, तो सौ माइनस अस्सी बटा सौ गुना सौ कर देंगे, तो सौ से सौ कैंसिल, अस्सी में से बीस गया, अस्सी सॉरी सौ में से अस्सी गया, बीस परसेंट, तो हमारा लॉस जो है वो बीस परसेंट का हुआ। उसी मेथड से यहाँ पे हमने निकाला है कि कितना परसेंट लॉस हुआ। लॉस तो हुआ, किस पे कैलकुलेट कर रहे हैं, तो initial velocity, initial kinetic energy पे कैलकुलेट कर रहे हैं, तो वो उतना परसेंट के लिए नीचे भाग देते हैं।
एक और चीज़ इंफॉर्मेशन दे रखी है, rebounds to height H one, the ratio of velocities. हाँ, इनिशियल वेलोसिटी we one थी और बाद में जाकर के we to हो गए और इसका रेशियो दिया है इन्होंने चार, इसका इस्तेमाल करेंगे हम यहाँ पे। तो देखो हाफ एम से half M cancel, half M से half M cancel, half M से half M cancel, V one square minus V two square upon V one square बचा गुने सौ, ठीक है। तो ये जो we one square है दोनों पे बढ़ जाएगा और V one square upon V one square cut के वन बच जाएगा, minus V two square upon V one square होगा, यानी V two upon V one का होल स्क्वायर, और यहाँ पे V one upon V two दिया हुआ है, ठीक है। तो V two upon V one क्या हो जाएगा, वन अपॉन चार, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है V one upon V two बराबर चार, तो V two upon V one equal to one upon चार। V two upon V one क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे V two upon V one का होल स्क्वायर आ रहा है, वन अपॉन चार का होल स्क्वायर, और एक गुना सौ था, इसको इधर ले जाते हैं और इसको कर देते हैं एक्स बटा चार सौ, ठीक है। अब ये हो जाएगा वन माइनस एक बटा सोलह बराबर एक्स बटा चार सौ। अब सोलह में से एक जाएगा पंद्रह, पंद्रह बटा सोलह, तो एक्स बटा चार सौ बराबर पंद्रह बटा सोलह छोरे, एक्स बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह गुना चार सौ बटा सोलह, सोलह से कटता है भैया, सोलह दूनी बत्तीस और सोलह पच्चीस अस्सी, और एक्स बराबर पच्चीस में पंद्रह से गुना करेंगे तो यार दो सौ पचास और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, मतलब तीन सौ पचहत्तर, एक्स बराबर तीन सौ पचहत्तर, तो the value of x is three seven five. भर के आते सही होता और प्लस चार मार्क्स आपको छः जनवरी 2023 के शिफ्ट टू में मिल जाते। इसमें से कुछ सीखने को मिला? कुछ नहीं सीखने को मिला, बस एक चीज़ सीखने को मिला, ये परसेंटेज किसी को नहीं आ सकता है, तो कोई बात नहीं, सरल सी बात है, सीख लिया हमने परसेंटेज यहाँ पे, और कुछ सीखने को मिला नहीं, और तो कुछ सीखने को नहीं मिला। अगले सवाल पे चलते हैं, ये ट्राई करो। कब का है? आठ April 2023, shift one. The momentum of a body is increased by पचास प्रतिशत, the kinetic energy is increased by, percentage खिला रहे हो भैया, एसएससी का एग्जाम बना दिए हो। इसमें सीखने वाली क्या बात है कि मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी का रिश्ता क्या होता है, ठीक है। तो चलो बेसिक से कुछ कुछ फॉर्मूले नोट करते हैं। काइनेटिक एनर्जी आपको पता है ना, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। इसमें हम क्या करें कि एम से ऊपर और एम से नीचे गुना भागा कर दें तो कोई दिक्कत नहीं, तो ये हो जाएगा half M square V square upon two M, और एम स्क्वायर वी स्क्वायर यानी कि एम वी का होल स्क्वायर, और एम वी क्या होता है, मोमेंटम। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, P square upon two M. तो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू क्या आ गई, P square upon two M. बढ़िया। तो अब इसी रिश्ते का इस्तेमाल करके हम ये करेंगे, if the momentum of the body is increased by fifty percent, the kinetic energy increased by, ठीक, मान लो कि इनिशियल मोमेंटम था पी, अभी फिफ्टी परसेंट इंक्रीज हो गया, मान लो नया मोमेंटम आ गया पी डैश, जो कि है फिफ्टी परसेंट इंक्रीज होने के बाद, तो पी तो पहले से है, फिफ्टी परसेंट इंक्रीज हुआ यानी कि जीरो पॉइंट फाइव पी और बढ़ गया, फिफ्टी परसेंट ऑफ पी क्या है, जीरो पॉइंट फाइव पी, तो ये हो जाएगा one point five P new momentum, ठीक है। तो इस पी के अकॉर्डिंग ओल्ड काइनेटिक एनर्जी क्या था, P square upon two M, जो कि के लिख सकते हैं, और इसके अकॉर्डिंग क्या हो गया, न्यू काइनेटिक एनर्जी one point five P का whole square upon two M, इसे हम लिख सकते हैं के डैश।
ठीक है। तो ये के डैश क्या आ गया, 1.5 का होल स्क्वायर करेंगे तो 2.25 P square upon two M, और P square upon two M क्या है, के की बात है, तो के बराबर 2.25 के, सॉरी के डैश बराबर 2.25 के। अब परसेंटेज इंक्रीज कितना हुआ काइनेटिक एनर्जी में, चलो देखते हैं भैया। तो 2.25 के माइनस के, ये क्या हो गया, इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी बटा के गुना 100, ये हमारा निकल जाएगा increase in kinetic energy percentage. अब देखो ध्यान देना, तुम्हें पिछले वाले कॉन्सेप्ट में मैंने बताया था कि परसेंटेज अब सिखाना पड़ रहा है बालक को कि ये बटा 100 किया हमने कितने में से घटाया, ठीक है। तो ये नीचे जो आता है ना, ये कैलकुलेट कर, ये वो वैल्यू होती है जिसका परसेंट हमें कैलकुलेट करना है, मतलब 100 का कितना परसेंट लॉस हुआ, तो नीचे ये रहता है। ये रूल मत बना लेना कि जो यहाँ पे लिखा होता है वही नीचे होता है। जैसे यहाँ पे देखो किसका कितना परसेंट इंक्रीज हुआ, तो ये के से जितना इंक्रीज हुआ है वही तो उसका इंक्रीज परसेंट होगा ना, है ना, समझे। तो नीचे के आएगा, परसेंटेज है, बहुत सारे बच्चे को पता होगा, लेकिन मैं यहाँ पे तुम्हें बता दे रहा हूँ। तो अब क्या करेंगे, के इसमें से कॉमन ले लेंगे तो के आ जाएगा और के से के कैंसिल होगा, या फिर यहाँ पे ऐसे के काटना आता है तो काट दिया, गुना 100, तो 2.25 माइनस 1 गुना 100, ये हो जाएगा 1.15 और ये हो जाएगा 100। तो 1.15 में 100 से गुना करेंगे, सॉरी 1.15 नहीं 1.25 में 100 से गुना करेंगे तो 125। Total increment in kinetic energy आ गया 125%। मोमेंटम 50% बढ़ाओ, काइनेटिक एनर्जी 125% बढ़ेगा। ये लिख के आते तो आपको मिल जाते प्लस 4 मार्क्स ऑन 8 April 2023 के शिफ्ट 1 में। इसमें से हमने सिर्फ दो बात सीखी, काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ एम वी स्क्वायर और P square upon two M, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ट्राई करो इसे। A bullet of mass 0.1 kg moving horizontally with the speed of 400 metre प्रति सेकंड, ठीक है, hits a wooden block of mass 3.9 kg kept in a horizontal rough surface, ठीक है। The bullet gets embedded into the block and moves 20 meter before coming to rest. The coefficient of friction between the block and the surface is, ठीक है, इसने क्या पूछा है ध्यान से देखना। एक ब्लॉक है, यहाँ से गोली मारी गई, गोली का मास था 0.1 kg और ये जा रहा है इधर 400 मीटर प्रति सेकंड से, हिट्स वुडन ब्लॉक है, वुडन ब्लॉक है, इसका मास है 3.9 kg kept on the horizontal rough surface, ठीक है। तो ये सरफेस जो है ये रफ है। The bullet gets embedded into the block and moves 20 metre, और जब यहाँ पे बंदूक की गोली घुस जाती है तो ये जो है बॉक्स ऑब्वियसली पीछे जाएगा और 20 मीटर तक चलता है कमिंग टू रेस्ट, मतलब रेस्ट पे आने से पहले। The coefficient of friction between block and the surface is, इसकी वैल्यू पूछ, पूछ रहा है, म्यू की वैल्यू। तो अब दिमाग लगाओ, इसमें जो चीज़ सीखने लायक है आपको वो है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम।
कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। क्या सीखना है इसमें? इसमें सीखना है कि जब कोई सिस्टम हो, सिस्टम हम किसी को भी मान सकते हैं, ठीक है, एक बुलेट और एक बॉक्स का सिस्टम है, ठीक है, इसमें कोई बाहर से फोर्स नहीं लगा रहा, आपस में एक दोनों पे एक दूसरे पे दोनों फोर्स लगा रहे हैं, तो मोमेंटम कंजर्व होता है। मतलब लिख लेते हैं, within a system momentum is conserved, ठीक है, यानी M one V one plus M two V two equal to M one V one का डैश, मतलब वेलोसिटी को चेंज हो गया, into M two V two का डैश, ठीक है। तो इनिशियल मोमेंटम कुछ भी हो पूरे सिस्टम का, वो बाद में जो मोमेंटम होगा उसके बराबर होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, देखो ये बॉक्स, ये बंदूक की गोली और ये बॉक्स का इनिशियल मोमेंटम कितना है, तो इनिशियली इसका मास इंटू वेलोसिटी करते हैं तो 0.1 गुना 400 मीटर प्रति सेकंड गुना 400 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, बराबर, और इसमें प्लस कर सकते हैं बॉक्स का, बॉक्स का मोमेंटम, तो बॉक्स की इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो ही है, ठीक है। बाद में जो है ये जब गोली इस बॉक्स में घुस जाएगी तो ये बॉक्स और गोली का मास मिल के ये पूरा का पूरा सिस्टम का मास बनाएगा, यानी कि 0.1 प्लस 3.9 ये हो गया मास, और ये कोई वेलोसिटी से जाएगा v, तो हमें ये v निकालने की इंटरेस्ट है, ठीक है। तो निकालते हैं भैया, 0.1 गुना 400 बराबर ये हो जाएगा 4v, ठीक है। तो बटा दस, इसको बटा दस कर देते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल और चार से दस बार में कैंसिल, यानी v बराबर आ गया 10 मीटर प्रति सेकंड। यानी जैसे इसको गोली हिट करेगी ये जो पूरा का पूरा सिस्टम है ये इस डायरेक्शन में जाने लगेगा 10 मीटर प्रति सेकंड से, इसकी वेलोसिटी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद ये 20 मीटर तक जाता है और ये यहाँ पर जाकर के रुक जाता है, यानी कि फाइनल वेलोसिटी इसकी जीरो हो जाती है। तो इसने पूछा है कि कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा और एनालाइज करते हैं, फिर कॉन्सेप्ट यूज लिखवाऊंगा। फ्रिक्शनल फोर्स क्या होता है? फ्रिक्शनल फोर्स होता है म्यू एम जी, ठीक है। तो इसके दो, ये फ्रिक्शनल फोर्स क्या होता है? मास इंटू एक्सेलरेशन बराबर म्यू एम जी, यही दोनों तो एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, तो एम से एम कैंसिल, एक्सेलरेशन बराबर आ गया म्यू जी, ठीक है। तो अब हमें पता है कि V square minus U square equal to two A S होता है, ठीक है। और फाइनली जाकर के जो बॉक्स है वो रुक जा रही है, तो जीरो का स्क्वायर इनिशियल वेलोसिटी यू है और जो कि 10 आया, ठीक है। हमने कैलकुलेट किया तो बॉक्स जैसे ही गोली से टच हुआ वो 10 मीटर प्रति सेकंड की वेलोसिटी चलने लगा, तो 10 का स्क्वायर बराबर 2। एक्सेलरेशन क्या है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है? फ्रिक्शन जो है वो रोक रहा है या उसे सपोर्ट कर रहा है? ऑब्वियसली रोक रहा है, रोक रहा है तो नेगेटिव एक्सेलरेशन, तो यानी कि माइनस म्यू जी, और एस कितना है 20 मीटर। तो अब यहाँ से निकालते हैं माइनस सौ बराबर दो, ये माइनस आगे ले लेते हैं, म्यू दस गुना बीस, तो अब यहाँ से आ जाएगा एक माइनस एक माइनस क्या है, सौ बटा दो दूनी चार, ये तीन जीरो, एक दो से एक दो कैंसिल, बोलो जीरो पॉइंट टू फाइव है कोई option, zero point two five, fourth is the correct. अगर आप फोर्थ करके आते आपका सही होता। तो चलो इसको नोट करो, इसमें क्या सीखा आपने, इसमें हमने सिर्फ सीखा कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। सवाल पढ़ते हैं। A body of mass 5 kg is moving with momentum this. Now a force of 2 Newton acts on the body in the direction of its motion for 5 seconds. The increase in kinetic energy of the body. ठीक है भैया, सोचते हैं इसके बारे में कैसे करेंगे। तो हमें पता है फोर्स और मोमेंटम के बीच का रिलेशन क्या होता है, F बराबर डी पी बटा डी टी हमने पढ़ा है किससे, Newton second law of motion से। तो हमने एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे सीखा एन एल एम का, फोर्स बराबर डी पी बटा डी टी। तो यहाँ से डी पी क्या आ जाएगा, एफ डी टी के बराबर, और यहाँ पे टाइम इंटरवल पाँच सेकंड है, यानी कि यहाँ पे जो डी टी है वो डेल्टा टी हो जाएगा। तो P final minus P initial equal to F into time कितना है वो टी कर देंगे हम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो पी इनिशियल कुछ दिया हुआ है, ए बॉडी ऑफ पाँच K G is moving with constant momentum. हाँ, तो पी फाइनल माइनस दस, तो इनिशियल मोमेंटम दिया है, बराबर फोर्स कितना है बच्चा, फोर्स है टू न्यूटन और इस पर लगता है पाँच सेकंड के लिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा पी फाइनल बराबर ये दस हो गया और पाँच दूनी दस यानी कि बीस। तो फाइनल मोमेंटम, जैसे इनिशियली मोमेंटम दस के जी मीटर प्रति सेकंड था और उस पर पाँच न्यूटन का फोर्स लगा पाँच सेकंड के लिए, नहीं दो न्यूटन का फोर्स लगा पाँच सेकंड के लिए। ठीक है, तो हमने इसमें वैल्यूज पुट करे और वैल्यू आ गया फाइनल मोमेंटम का। अब हमने सीखा है काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है P square upon two M. तो इसने क्या कहा है, the increase in kinetic energy. तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या था, इनिशियल मोमेंटम है दस, तो दस का स्क्वायर अपॉन दो गुना पाँच। ठीक है, और बाद में फाइनली कितना काइनेटिक एनर्जी हो गया, <clears throat> बाद में हो गया बीस स्क्वायर अपॉन टू एम, यानी दो गुना पाँच। तो इंक्रीज पूछा, यानी फाइनल में से इनिशियल घटाएंगे, तो इसको उल्टा कर देते हैं, इसको प्लस कर दिया, इसको माइनस कर दिया। ठीक है, तो सौ बटा दस ये माइनस में प्लस चार सौ बटा, इसको मैं मिटा के चार सौ बटा दस, अब चार सौ में से सौ जाएगा तीन सौ, तीन सौ बटा दस क्या हो जाएगा तीस जूल। तो यहाँ पे अगर आप तीस जूल भरते तो आपको आंसर मिल जाता है। इसमें कौन सी नई चीज़ सीखी हमने, P square upon two M पिछले क्वेश्चन से सीख लिया, बराबर बस एफ बराबर डी पी बटा डी टी सीखा इससे। ठीक है, तो एक कॉन्सेप्ट एंड फार्मूला यूज इसमें नया सीखा हमने ये। अगले सवाल पे चलते हैं, ये सवाल पढ़ते हैं। A hollow spherical ball of uniform density rolls up a curved surface with initial velocity 3 meter per second. इसकी इनिशियल वेलोसिटी 3 मीटर पर सेकंड दी है और एक कर्व सरफेस पे ऊपर चढ़ता है। Maximum height with respect to the initial position covered by it is, कि ये कितना ऊपर तक जाएगा ये हमें निकालना है। इसको ऊपर जाने से रोकेगा कौन, ग्रेविटी। ठीक है, और ग्रेविटी क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स, यानी कि हम यहाँ पे एनर्जी कंजर्वेशन लगाएंगे। तो यहाँ पे आपको सीखना है क्या, एनर्जी कंजर्वेशन।
एनर्जी कंजर्वेशन, जो कि क्या कहता है कि initial total mechanical energy is equal to final total mechanical energy, ठीक है। यानी mechanical energy initial total final mechanical energy के बराबर होता है, एम आई एफ, ये एम एफ, ठीक है, मैकेनिकल एनर्जी फाइनल। और मैकेनिकल एनर्जी क्या होता है, total initial potential energy plus total initial kinetic energy, ये बराबर हो जाएगा total final potential energy plus total final kinetic energy. ये होता है एनर्जी कंजर्वेशन और यही हमें लगाना है। और एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट यूज होगा रोटेशनल मोशन का, वो क्या होगा देखते हैं। देखो ये जमीन को सबसे पहले पोटेंशियल एनर्जी का सवाल सॉल्व करने के लिए किसी को हमें जीरो पोटेंशियल की लाइन माननी होती है, कहीं भी मान सकते हो, मतलब जमीन पे मैंने मान ली, यहीं से हम सारी पोटेंशियल एनर्जी ऊपर गया तो पॉजिटिव लेंगे, नीचे गया तो नेगेटिव लेंगे। अगर हम यहाँ भी मान के बनाए तो भी बन जाएगा, लेकिन यहाँ जमीन पे मानना आसान होता है, ठीक है। इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी इसकी क्या है, जमीन पे ही है तो zero, plus initial kinetic energy क्या होगी, तो ये यहाँ पे चढ़ना शुरू करेगा तो इसके पास एक तो लीनियर काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी और एक रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी भी आ जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी का जो लीनियर प्लस रोटेशनल फार्मूला होता है कंप्लीट, वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ये लीनियर वाला, plus half I omega square, I is moment of inertia about centre of mass. तो ये फार्मूला हम पूरे का पूरा यूज करेंगे, ये तुम्हें यहाँ पे सीखना है। पहला जो चीज़ सीखा तुमने वो half M V square plus half I omega square, got it. और ये आपने एनर्जी कंजर्वेशन तो सीखा ही, तो दूसरा चीज़ यहाँ लिख लो, ये क्या होता है के ई के बराबर, तो half M V square plus half I omega square, ये हो गया इसका इनिशियल काइनेटिक एनर्जी। फाइनली ये ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया और यहाँ पे जाकर के रुक गया, इसके पास कोई वेलोसिटी नहीं होगी ऊपर जाने की, नहीं तो होती तो और ऊपर जाता। तो मैक्सिमम जहाँ पे ये गया, यहाँ पे इसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई और पोटेंशियल एनर्जी आ गई, gravitational potential energy M G H, ठीक है। और यहाँ पे हमारे लिए रोटेशनल कर रहा है तो v बराबर आर ओमेगा भी होगा, यानी ओमेगा बराबर R upon sorry V upon R, ठीक है। तो ओमेगा बराबर वी अपॉन आर यहाँ पुट करते हैं, half M V square plus half I V square upon R square equal to M G H, ठीक है। अब moment of inertia of hollow sphere क्या होता है, moment of inertia of hollow sphere होता है, सब लिखते जाना, ये फॉर्मूला है two by three M R square, और सॉलिड स्फीयर का भी यहीं पे लिख लो two by five M R square, दोनों काम आ सकते हैं। तो इसमें हम two by three M R square put करेंगे, तो हम पुट करते हैं one by two M V square plus one by two into two by three M R square into V square upon R square equal to M G H, ठीक है। तो एम से एम से एम उड़ गया, हाफ, और ये आर स्क्वायर से आर स्क्वायर उड़ गया, हाफ वी स्क्वायर प्लस दो से दो भी उड़ गया, one by three V square equal to G H. हमें एच की वैल्यू फाइंड करनी है ना, तो वन बाई थ्री और two one by three V square मिलकर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा six three V square plus two V square equal to G H. तो ये हो जाएगा तीन दो पाँच, five V square upon six equal to G H. चलिए भैया, तो यहाँ पे लिखते हैं फाइव वी स्क्वायर अपॉन क्या है, five V square upon six equal to G H. तो वेलोसिटी की वैल्यू इन्होंने दी रखी है थ्री मीटर प्रति सेकंड, तो पाँच गुना तीन बटा छः इक्वल टू जी की वैल्यू इसने दस दे रखी है या फिर नाइन पॉइंट एट यूज करना पड़ेगा। क्वेश्चन में देख लेता हूँ, इसने दस दे रखी है, हाँ दस दे रखी है इन्होंने। चलिए तो जी एच, एच बराबर हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह बटा साठ, पंद्रह बटा साठ कितना हुआ, पंद्रह चौके साठ, एक बटा चार यानी कि जीरो पॉइंट टू। ओ यहाँ पे एक मिस्टेक है, स्क्वायर होगा ना, तो पाँच गुना नौ बटा छः इक्वल टू टेन एच, तो पैंतालीस बटा साठ बराबर एच, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, एच बराबर तीन बटा चार। और इसमें सौ से गुना कर देते हैं इसको सेंटीमीटर में बदलने के लिए, क्योंकि मीटर में आया तो चार से पच्चीस बार में, और पच्चीस में तीन से गुना करेंगे तो सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। यहाँ पे सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर, पच्चीस नहीं पचहत्तर सेंटीमीटर आप भर के आते तो आपको प्लस चार मिल जाते। ठीक है, तो इससे हमने क्या क्या सीखा, इससे हमने सीखा half M V square plus half I omega square होता है जब लीनियर और रोटेशनल दोनों काइनेटिक एनर्जी की हम बात करते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये ट्राई करो। एक close circular tube of average radius पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है, यानी कि इसकी डायमीटर जो है वो तीस centimetre, whose inner wall are rough is kept in a vector vertical plane. Okay, vertical circular motion का यह सवाल आ गया। A block of mass one K G is just fitted inside the tube. The speed of the block is बाईस मीटर प्रति second. When it is in, in, introduced at the top of the tube after completing the five oscillation, the ball block stop at the bottom region of the tube. The work done by the tube, कुछ नहीं है, वर्क एनर्जी थ्योरम लगाना है। वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहता है कि work done equal to change in mechanical energy, ठीक है, तो चेंज इन मैकेनिकल एनर्जी यानी कि Potential energy final plus kinetic energy final minus potential energy initial minus kinetic energy initial, यानी कि इसको ब्रैकेट में डाल के इसको प्लस भी कर सकते हो, टोटल मैकेनिकल एनर्जी का डिफरेंस, ठीक है। तो इनिशियली इसके पास कौन कौन सी एनर्जी थी, तो मान लो ये ज़मीन है, इसकी ग्राउंड पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, तो यहाँ से बॉक्स इतना ऊपर है, कितना भी राउंड लगा ले जो वर्क डन होगा वो यही आएगा। तो पोटेंशियल एनर्जी फाइनल क्या होगी, potential energy final, potential energy तो ये बॉक्स ज़मीन पे आ जाएगा, तो फाइन ये बॉक्स जब ज़मीन पे आ गया तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी तो जीरो हो गई और रुक भी गया है, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल जीरो हो गई। शुरुआत में कितनी थी देखते हैं भैया, शुरुआत में तो ये ज़मीन से ये कितना हाइट ऊपर है, तो एम जी एच, तो एम जी एच हाइट ऊपर है plus half M V square इसके पास काइनेटिक एनर्जी है। तो मास इसका कितना है भैया, मास एक के जी है और जी की वैल्यू टेन है और एच कितना है तीस सेंटीमीटर, क्योंकि पंद्रह सेंटीमीटर रेडियस है तो पंद्रह दूनी तीस और उसको मीटर में बदलेंगे तो zero point three plus half M कितना है एक और वेलोसिटी कितनी है, किधर वेलोसिटी बाईस मीटर प्रति सेकंड, यानी बाईस का स्क्वायर, ये तो हो जाएगा तीन plus one by two into बाईस में बाईस से गुना करेंगे तो दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार आठ चार, चार आठ चार आ गया और दो से ये कटेगा, दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो दूनी चार, यानी कि two forty five is the correct answer joule, two forty five is the correct answer जो कि हमने देखा। इससे हमें क्या सीखने को मिला, इससे हमने सीखने को मिला वर्क एनर्जी थ्योरम, जो कि होता है work done change in mechanical energy के बराबर। तुम में से बहुत लोगों ने सुना होगा work done equal to change in kinetic energy. ये तब होता है जब जमीन से जमीन पे कोई चीज़ चल रही हो और उसमें पोटेंशियल एनर्जी का कोई चेंज नहीं आ रहा। तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी जीरो था, फाइनली पोटेंशियल जीरो, तो के फाइनल माइनस के इनिशियल हो जाता है कंडीशन वो वाला जब चेंज इन काइनेटिक एनर्जी लिखते हैं, कब, जब जमीन से जमीन चीज़ें चल रही हो। ठीक है, आगे बढ़ें, चलो। If the maximum load carried by an elevator is चौदह सौ के जी, छः सौ किलो पैसेंजर लेके चलता है और आठ सौ kilo elevator, which is moving up with uniform speed of three metre प्रति second and frictional force acting is दो हज़ार metre, then the maximum power used by the motor is. तो इसमें सिंपली एक फार्मूला सीखना होगा, पावर बराबर फोर्स इंटू वेलोसिटी, बस एक ही फार्मूला का काम है, फार्मूला बेस्ड सवाल है। अब टोटल फोर्स एलिवेटर पे कितना लग रहा है, एक तो इस पे चौदह सौ किलोग्राम का वेट है, इस पे फोर्स एम जी लग रहा होगा तो चौदह सौ गुने दस इक्वल टू चौदह हज़ार न्यूटन, और ऊपर से ये ब्लॉक ऊपर जा रहा है तो नीचे की तरफ इसका दो हज़ार न्यूटन का फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, एंड टोटल फोर्स है सोलह हज़ार न्यूटन। ठीक है, और इसकी वेलोसिटी कितनी है भैया, तीन मीटर प्रति सेकंड, तो इसमें तीन से गुना कर देंगे, सोलह तिया अड़तालीस पे तीन जीरो, ये हो गया हमारा वॉट, और इसमें हम हज़ार से भाग दे देंगे, एक दो तीन, एक दो तीन, यानी कि अड़तालीस किलो वाट। कुछ नहीं था सवाल में, P बराबर एफ बी, और एक लिख सकते हो कि एक किलो वाट बराबर हज़ार वाट, दो चीज़ें यूज हुई, नोट करो। आगे बढ़ते हैं।
A force this acts on a particle in x direction where F is in Newton and x is in meter. The work done by the force during displacement x0 से x4 पे ले जाना है। फोर्स देखो क्या है यहाँ पे, फोर्स है two plus three x i cap, i cap यानी कि x डायरेक्शन में जा रहा है। वर्क डन का फॉर्मूला होता है एफ डॉट एस या एफ एस कॉस थीटा। कब ये कब काम करता है, जब एफ क्या है कांस्टेंट हो, ठीक है। वर्क अगर फोर्स वेरिएबल है तो क्या होता है F D X, got it. तो यहाँ पे देखो वेरिएबल फोर्स है तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, फार्मूला बेस्ड है, two plus three x d x और डिस्प्लेसमेंट की लिमिट जीरो से चार, बस इसको सॉल्व कर दो, आंसर आ गया। तो टू एक्स का इंटीग्रेशन, टू डी एक्स का integration two x plus three x का integration three x square by two, zero से चार लिमिट पुट करो तो अब इसमें चार दूनी आठ प्लस चार चौके सोलह तीन अड़तालीस बटा दो और जीरो पुट करेंगे तो माइनस जीरो आ जाएगा, दो दूनी चार, दो चौके आठ, चौबीस आठ बत्तीस, बत्तीस जूल आंसर। इस सवाल को देखते हैं, ग्यारह April 2023 के शिफ्ट टू में पूछा है, ब्लॉक ऑफ मास पाँच K G is starting from rest pulled up on a smooth inclined plane making an angle thirty degree. Okay भैया, तो ये जो है वो थर्टी डिग्री के इंक्लाइंड प्लेन पे चल रहा है, ये बॉक्स कितने से चल रहा है, थर्टी डिग्री हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन जो है वो इसका वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, ठीक है। The power deliver delivered by pulling the force at t equal to ten second, ठीक है। पावर का फॉर्मूला हमने क्या सीखा, फोर्स इंटू वेलोसिटी, बस इसी पे काम करना है। इसका कांस्टेंट एक्सेलरेशन यानी कि इस पे कांस्टेंट फोर्स लग रहा होगा, तो पहले वो फोर्स की वैल्यू निकालते हैं। मान लो कि इस पे नीचे एम जी लग रहा है, एम की वैल्यू है पाँच, जी की वैल्यू है दस, तो पचास हो गया, ठीक है। तो ये थर्टी है, तो आपको पता होगा कि इस डायरेक्शन में जो है वो M G sine theta component आता है, तो M G sine thirty degree क्या हो गया वन बाई टू, यानी कि इस तरफ लग रहा है ये पच्चीस, इस तरफ लग रहा होगा कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मास इंटू एक्सेलरेशन, मास है पाँच, एक्सेलरेशन है ए मान लो, ठीक है। तो फाइव ए माइनस पच्चीस, इसको ऐसे करते हैं, मान लो कि इसको फाइव ए नहीं लिख करके हम इसको फोर्स मान लेते हैं, तो फोर्स माइनस पच्चीस बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन, मास कितना है पाँच के जी इंटू एक्सेलरेशन कितना है एक, तो एफ बराबर थर्टी न्यूटन। तो एक तो पार्ट आ गया एफ बराबर। वेलोसिटी निकालना है कब, दस सेकंड के बाद, तो इनिशियल वेलोसिटी इसकी कुछ दी गई है, the block starting from rest से शुरू हो रहा है, तो रेस्ट यानी जीरो, तो v बराबर u प्लस ए टी होता है, तो v बराबर u कितना है जीरो और a कितना है वन मीटर प्रति सेकंड और t कितना है दस सेकंड, v बराबर आ गया दस मीटर प्रति सेकंड। पावर के फार्मूले में पुट करेंगे, तीस न्यूटन गुना दस सेकंड बराबर तीन सौ वाट, तो तीन सौ watt is the correct answer. बस इसमें क्या सीखा तुमने, कुछ नहीं सीखा, एफ बी यूज करना सीखा, और क्या सीखा, ये सीख सकते हो कि इंक्लाइन पे इस डायरेक्शन में साइन थीटा कंपोनेंट होता है और इस डायरेक्शन में कॉस थीटा कंपोनेंट होता है। बेसिक से ज्योमेट्री लगाओगे आ जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि तुम्हारे लिए ऑब्वियस होगा बेसिक ज्योमेट्री लगाना, नहीं, एफर्ट लगाना होगा, लेकिन सोचोगे तुम। आगे बढ़ो।
To maintain the speed of 80 kilometre प्रति hour by a bus of mass 500 kg on a plain rough road for a 4 kilometre distance, the work done by the engine of the bus will be kilo joule में पूछा है, तो coefficient between the friction and tyre is 0.04। तो वर्क डन का फार्मूला पूछा है। तो वर्क डन बराबर होता है पावर गुना टाइम। ये चीज़ आप एक सीख लोगे यहाँ पे, क्योंकि पावर बराबर होता है वर्क अपॉन टाइम, ठीक है। और वर्क बराबर पावर इंटू टाइम और पावर बराबर होता है force into velocity into time, ठीक है। तो एक एक करके हम सारी चीज़ें की वैल्यू निकालते हैं, फोर्स की वैल्यू निकालते हैं। कोई गाड़ी जो है बच्चा वो 80 किलोमीटर प्रति आवर से कांस्टेंट चल रही है, ठीक है। इसको रोक कौन सकता था? रोक सकता था फ्रिक्शन, ठीक है। फ्रिक्शन की वैल्यू होती है mu M G, got it. Friction रोक सकता था लेकिन इसे रोक नहीं रहा, यानी कि और इस रोक भी नहीं रहा और वेलोसिटी भी चेंज नहीं हो रही, यानी कि इस डायरेक्शन में एग्जैक्ट इसके बराबर फोर्स लग रहा होगा, क्योंकि वेलोसिटी तभी नहीं चेंज होती है जब नेट फोर्स उस पर जीरो हो। न्यूटन का पहला नियम कहता है, तो नेट फोर्स इस पर जीरो होगा तभी तो 80 किलोमीटर प्रति आवर से ये चल रही होगी। तो इसी डायरेक्शन में फोर्स लग रहा होगा, यानी फोर्स की वैल्यू है म्यू एम जी, ठीक है। तो फोर्स की जगह पे यहाँ पे एक एक करके वैल्यू पुट करते हैं, म्यू एम जी, तो म्यू कितना है 0.04, मास कितना है 500 और जी की वैल्यू 10 मान लेते हैं, 10 मान लेके 9.8 मान ले, इसमें दिया हुआ नहीं है तो इसमें 9.8 मानना होगा, 9.8 मान लिया। म्यू एम जी से या फोर्स की वैल्यू लिख दी। वेलोसिटी कितनी दी हुई है 80 किलोमीटर प्रति आवर, यानी मीटर प्रति सेकंड में इसको बदलना है तो पाँच बटा अट्ठारह से गुना करेंगे। क्यों पाँच बटा अट्ठारह से गुना करेंगे? क्योंकि एसआई यूनिट में बदलना है हमें, ठीक है। इसको मिटाता हूँ और गुना टाइम करना है, टाइम बराबर क्या होगा डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। तो डिस्टेंस है कितना 4 किलोमीटर, यानी कि 4000 मीटर बटा वेलोसिटी कितना है 80 और गुने पाँच बटा अट्ठारह किया मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए, अस्सी पाँच बटा अट्ठारह से अस्सी पाँच बटा अट्ठारह गायब, ठीक है। अब चार बटा सौ इसको करते हैं, दो जीरो के आगे तो दो जीरो से दो जीरो गायब, और कुछ बचा तो ये बचा 9.8 और 80 है, तो 98 गुना आठ गुना चार और गुना इसमें 4000 से कर दिए तो ये आ जाएगा जूल में, और इस पर डिवाइड दे देंगे हज़ार से तो ये आ जाएगा किलो जूल में, तो एक दो तीन एक दो तीन खत्म, तो ये आ जाएगा 98 गुना आठ गुना चार गुना चार, और इसको गुना कर लो, चौके आठ चौके बत्तीस, इसको गुना कर लेना, यही तुम्हारा आंसर आ जाएगा और जो आएगा भर दिया, ठीक है। कॉन्सेप्ट तुमने सीख लिया ना, कॉन्सेप्ट कौन सा सीखा, ये पावर इंटू टाइम, इसको अप्लाई करना सीखा, एफ बी टी ये अप्लाई करना सीखा। तो इसमें कुछ नई चीज़ सीखने को मिली नहीं हमें, बस यूनिट में भी खेलना सीख लिया। एक बच्चे को ये सीख सकते हो कि किलोमीटर प्रति आवर को <clears throat> मीटर प्रति सेकंड में बदलना है तो पाँच बटा अट्ठारह से गुना कर देना होता है। बढ़िया, आगे बढ़े फटाफट। इसके बाद तुम जा करके PYQ करोगे। The ratio of power of two motors is this that are capable of raising a 3 kg water in 5 minutes and 50 kg water in 2 minutes respectively from a well of 100 meter deep. The value of x will be okay.
हंड्रेड मीटर डीप एक कुआँ है, ठीक है, इससे जो है वो 300 किलो पानी जो है वो पाँच मिनट में फेंक देता है और 50 किलो पानी जो है वो दो मिनट में फेंक देता है, ठीक है। The value of X will be ratio of power, power क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम, पिछले कॉन्सेप्ट बताया, यहाँ पर भी कॉन्सेप्ट यूज में लिख सकते हो, पावर बराबर वर्क अपॉन टाइम, और वर्क क्या होता है, चेंज इन मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। अब यहाँ पे यहाँ रेस्ट से उठाया और यहाँ तक पहुँचा दिया, इसके बाद कितना फेंका ये नहीं बताया गया, यानी कि वेलोसिटी यानी काइनेटिक एनर्जी इसने कंसिडर नहीं की है, ठीक है। तो यानी सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी कंसिडर किया। चेंज इन मैकेनिकल एनर्जी क्या होता है, final potential energy plus final kinetic energy minus initial potential energy minus initial kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी तो जीरो, तो final potential energy minus initial potential energy क्या होगा, वर्क डन। और दोनों का रेशियो कितना दिया हुआ है, ये three root x under root x plus one. तो work done by in first case क्या है, चलो देखते हैं। पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, एम जी एच होगा, तो मास कितना है तीन सौ, जी कितना है दस और एच कितना है सौ मीटर, क्योंकि सौ मीटर ही उठा रहा है। अपॉन टाइम कितना है, अपॉन टाइम कितना लगेगा, पाँच मिनट, यानी इसको ऐसा यूनिट बदलेंगे तो पाँच गुना साठ बटा एम पचास इंटू जी दस इंटू एच सौ बटा दो मिनट लगता है, यानी दो गुना साठ। और ये किसके रेशियो के बराबर है, थ्री रूट एक्स बटा रूट एक्स प्लस वन, ठीक है। साठ से साठ गया, दस से दस गया, सौ से सौ गया, पाँच से ये गया, पाँच छत्तीस, साठ बार में, दो से ये गया पच्चीस बार में, और फिर पाँच से बारह बार में और पाँच से पाँच बार में, तो बारह बटा पाँच बराबर three root x upon root x plus one, तीन से ये गया चार बार में, ठीक है। तो चार रूट एक्स बराबर चार रूट एक्स प्लस चार बराबर पाँच रूट एक्स, ठीक है। तो अब इसको उधर ले जाते हैं, तो पाँच रूट एक्स में से चार रूट एक्स जाएगा, तो सिर्फ बचेगा रूट एक्स बराबर चार, एक्स बराबर सोलह, सोलह है ऑप्शन, हाँ फोर्थ नंबर अगर आप करके आते तो आपको चार नंबर मिल जाते। इसमें से क्या सीखा हमने, इसमें से कुछ नहीं सीखा, वर्क अपॉन टाइम का फॉर्मूला लगाया और एम जी ये, ये वाला कॉन्सेप्ट लगाया, वर्क एनर्जी थ्योरम वाला, और इसके बाद हमने निकाल दिया, और कोई चीज़ लगाई हमने नहीं, कुछ नहीं सीखा। A car accelerates from rest, this the energy spent in this process is E joule. The energy required to accelerate the car from u meter प्रति second to 2u meter प्रति second is Ne. The value of N is. A car accelerates from rest is this. ठीक है, <clears throat> रेस्ट से यहाँ जाता है तो एनर्जी जो स्पेंड है वो ई जूल है, ठीक है। तो इनिशियल फाइनली काइनेटिक एनर्जी इसकी कितनी हो गई, हाफ एम यू स्क्वायर, और इनिशियल थी जीरो, और ये जो है वो ई जूल के बराबर है, ठीक है। Energy required to accelerate the car from u to two u square, यानी कि यू से लेकर के टू यू स्क्वायर तक जाने में एन ई लगता है, यानी कि half M two U square का मतलब कि फोर यू स्क्वायर हो जाएगा। कैसे, हाफ एम वी स्क्वायर, तो वी क्या है टू यू, तो टू यू का होल स्क्वायर क्या तो चार u square minus half m u square, ये क्या है, यह है एन ई के बराबर, ठीक है। तो एन की वैल्यू पूछा है, निकालते हैं half M four U square और हाफ एम यू स्क्वायर, तो ये बच जाएगा three one by two M U square equal to N E, ठीक है। अब ये हाफ एम यू स्क्वायर किसके बराबर है, ई के बराबर है, तो थ्री ई बराबर एन ई, ई से ई कैंसिल, एन बराबर थ्री। क्या सीखा इसमें, कुछ नहीं सीखा यार। हाफ एम वी स्क्वायर पे खेल रहा है, JEE MAINS इतना आसान लेवल पे नहीं जाना होता। प्लस चार नंबर दे दिया इसने। A body is released from a height equal to the radius of the earth. Earth बनाया, इसका रेडियस आर, इसका हाइट आर, यहाँ से रिलीज किया गया। The velocity of the body when it strikes the ground earth will be, यहाँ पे इसकी वेलोसिटी क्या होगी, मान लो वी होगी, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी और यहाँ से उड़ाया गया, तो ग्रेविटेशनल फोर्स के ये प्रेजेंस में गिर रहा है, यानी कि ये कंजर्वेटिव फोर्स के प्रेजेंस में गिर रहा है, यानी कि भैया इस पर एनर्जी कंजर्वेशन लगेगा। तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी इसकी क्या होगी, एम जी एच नहीं, अब यहाँ पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी आएगी। एम जी एच तभी तक वैलिड होता है जब एच धरती के क्लोज हो। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी आप लिखोगे क्या, minus G M one M two upon R. R क्या है, धरती के रेडियस से जो पॉइंट है वहां तक की दूरी, रेड सॉरी रेडियस नहीं सेंटर से, यहाँ से नापी जाती है, ठीक है। इसमें तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी क्या है, माइनस जी एम, और इसकी मान लो मास है स्मॉल एम, तो G M M upon two R. Two R क्यों, क्योंकि आर रेडियस और आर ऊंचाई, टू आर हो गया। काइनेटिक एनर्जी इनिशियल जीरो थी बराबर फाइनल काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर, और फाइनल पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी minus G M M upon R. R क्यों, क्योंकि अब ये यहाँ चुकी आ चुकी है धरती के ऊपर, तो यहाँ पे आर ही सिर्फ दूरी है। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको प्लस इधर लेके आते हैं, तो G M M upon two R plus, नहीं इसको माइनस, हाँ ये minus plus G M M upon R बराबर one by two M V square. अब यहाँ से इसका टू आर एल सी एम लिया, ये तो माइनस जी एम एम हो जाएगा plus two G M M equal to half M V square. अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से ये सब्ट्रैक्ट करके G capital M small M upon two R equal to half M V square. ये टू से टू गया, एम से एम गया, तो वी बराबर आ जाएगा जी एम अपॉन आर का अंडर रूट। इसमें ऊपर नीचे हम आर से गुना कर देते हैं, क्यों, क्योंकि कैपिटल जी के मामले में कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये हो जाएगा वी बराबर under root G M upon R square into R, और G M upon R square क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी कि जी आर. रूट जी आर है कोई, first is the correct answer. अगर आप ये करके आते तो प्लस चार नंबर मिलता। अब ग्रेविटेशन का एक फार्मूला यहाँ से सीख सकते हो, root G M upon R square equal to होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। बढ़िया, आगे बढ़े।
चलिए अगला सवाल। A block of mass m, sorry, a block of mass m कहाँ लिखा है? A block of mass 10 kg is moving along x axis under the force F बराबर 5xn। फोर्स की वैल्यू 5xn दी है, x दिख गया यानी वेरिएबल फोर्स, यानी कि work done by variable force click कर जाना चाहिए। The work done by the force moving block from x बराबर 2, तो इतना आसान सवाल दोगे भैया, इंटीग्रेशन हो जाएगा एफ डी एक्स, ठीक है। The block of mass 10 kg is moving along x axis under the action of the force, इसमें मास क्यों दिया है, चलो फिर भी कोई तो फोर्स बराबर हो जाएगा फाइव एक्स डी एक्स, कहाँ से कहाँ ले जाना है, दो से चार ले जाना है, five x square upon two, इसमें लिमिट पुट करेंगे दो से चार, पाँच गुना पाँच बटा दो गुना सोलह माइनस चार, समझ में आया कैसे किया सोलह माइनस चार, इसमें एक बार चार पुट किया, एक में दो पुट किया, पाँच बटा दो बाहर ले आया, तो पाँच बटा दो गुना बारह, दो छक्का बारह इक्वल टू तीस जूल। तीस जूल अगर आप करके आते तो पंद्रह April दो हज़ार तेईस के सवाल में आपको चार नंबर मिल जाते। इससे आपने क्या सीखा, कुछ नहीं सीखा। फोर्स बराबर वेरिएबल फोर्स के लिए मैंने यही बता रखा है एफ डी एक्स, और ये सीखा, और वर्क एनर्जी पावर आपका ये पूरा PYQ सोलह के सोलह डिस्कस हो गया। बस एक मैंने छोड़ दिया जो एरर में डिस्कस करवाऊंगा, ठीक है। तो बाकी हमने ये सीख लिया, देखा चार फॉर्मूले पे मैंने पूरा का पूरा PYQ सॉल्व कर दिया। तो तुम भी ऐसे ही सॉल्व करो, जाओ दो हज़ार बाईस का दोनों शिफ्ट का पेपर और दो हज़ार तेईस का एक जो जनवरी का बच्चा इसके अलावा वो सॉल्व करो, और यही चार सवालों पे खेलना तुम्हें सीखना, चार फॉर्मूलों पे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए राधे राधे।